अलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तो आज हम आपके लिए बहुत ही मैत्पून टॉपिक लेकर आए हैं आज हम आपको अम्रूत से ठीक होने वाले उप्चारों के बारे में कुछ खास बाते बताएंगे दोस्तो अम्रूत खाने से आँखों में तरावट आती है और पेट की कब्स दूर होती है कब्स वाले रोग्यों को नाश्टे में अम्रूत लेना चाहिए यह अजीन और गैस को दूर करता है इसे नाश्टे में खाने से आपको दिन में भी बूख लगेगी सेंदा नमक के साथ खाने से यह हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाता है अब हम आपको चार ऐसी समस्याओं के बारे बताएंगे कि जिनका उप्चार आप अम्रूत से कर सकते हैं सबसे पहले तो दस्त अगर आपको दस्त की समस्या है तो अमरूत की कॉमल पत्पियों उबाल कर पीने से पुराने दस्त में आपको लाब मिलेगा दंत पीड़ा अमरूत के पत्तों को चबाने से दातों की पीड़ा दूर होती है या अमरूत के पत्तों का पानी में उबाल कर आप उसका कुला करें इससे दातों का दर्द, मसूडों का दर्द और ये दातों की सूजन को दूर करता है दोस्तों तीसरा उपचार है इसका कुकर खासी अमरूत को भूमल में रखकर सेख कर खाने से कुकर खासी ठीक हो जाती है यर कच्चे अमरूत का छिलका चबाकर उसका रच चूसने से इस खासी में आपको अराम मिलेगा दोस्तो हमारा चोता नूस्का है कभस का 500 गराम अमरूत खाकर उपर गरम दूद पीने से कभस दूर होता है पुराने कब्स के रोगेंगों सुबा शाम अमरूत खाना चाहिए दोस्तों ये नुस्का ध्यान से सुनियेगा अगर आपको कब्स की समस्या है तो डाइसंग गुराम giving अमरूत खाकर उपर से आपको गरम दूर पीना है इससे आपकी पुरानी से पुरानी कब्स की समस्या भी दूर हो जाएगी दोस्तों ये हमने आपको जो नुस्के बताए हैं ये सब आजमाएवे नुस्के हैं और इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो नीचे कमेंट जरू करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद